Hello friends, welcome to my channel. आज जैसे कि टॉपिक आप देख रहे हैं Monsanto acitic acid process है, इसको हम इसमें सीखने वाले हैं। It is a very important topic for C S I R NET and GATE both the exam. ये इससे जनरली क्वेश्चन पूछा ही जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या होता है Monsanto acetic acid process? Conversion of methanol into acetic acid. Methanol का कन्वर्जन होता है acetic acid in presence presence of carbon monoxide and the catalyst. इसमें जो कैटालिस्ट होता है वो R H C O two I two minus होता है इनकी प्रेजेंस में, और थोड़ी catalytic amount of H I R, इसमें थोड़ी सी अमाउंट एच I की डालते हैं, उसे क्या कहते हैं हम, Monsanto acitic acid process कहते हैं। इसकी हम पढ़ेंगे कैटालिटिक साइकिल कैसे ये वर्क करता है, वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं। जो हमने सबसे पहले क्या है कि जो हमारा कैटालिस्ट है R H C O two I two minus, इसमें क्या होता है, ऑक्सीडेटिव एडिशन होता है। Oxidative addition means that the number of oxidation state is increase plus two plus if अगर इस, इस यहाँ पर रोहिडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन है और यहाँ से अगर यहाँ जा रहा है तो ये प्लस टू से इंक्रीज हो रहा है। It means यहाँ पर जो रोहिडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेट है वो कितना हो गया, प्लस थ्री। तो ये क्या हो गया हमारा फर्स्ट है, फर्स्ट स्टेप क्या, ऑक्सीडेटिव एडिशन किस चीज का, C H three I. C H three I जो है पोलर है, सो पोलर जब भी आता है तो उसका जो होता है वो ट्रांसफॉर्म आएगा, यानी ऊपर ये ट्रांस इधर है इधर। अब ये सी एच थ्री आई आया कहाँ से, इसमें हमने मैथनॉल मैथनॉल की जब हम एच आई से रिएक्शन कराते हैं तो एच आई तो हमारा यहाँ से मिलेगा C H three C H three I हमारा ये निकल ये मिल गया, जो कि यहाँ पर ऑक्सीडेटिव एडिशन में, में वर्क कर रहा है और हमारा एच टू रिमूव हो गया। उसके बाद स्टेप बी और स्टेप ए ही जो होता है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। This question is also asked from C S I R NET December two thousand nineteen कि रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कौन सा वाला होता है, जहां पर ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेटिव एडिशन यानी स्टेप वन ही जो होता है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। सेकंड स्टेप में क्या होता है, migratory insertion. Migratory insertion means क्या होता है कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड होगा वो वो मेटल और कार्बन के बीच में इंसर्ट कर जाएगा। जैसे यहाँ पर आगे ये सी ओ जो हो गया इनके बीच में क्या गया, इंसर्ट हो गया, तो ये माइग्रेटरी इंसर्शन हो गया। उसके बाद हम ये माइनस चार्ज तो ये पहले से ही था, वो होता ही है कैटलिस्ट में, ये हो गया। यहाँ पर भी ऑक्सीडेशन स्टेट कोई चेंज नहीं होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट रोडियम के यहाँ भी प्लस थ्री, यहाँ पर भी प्लस थ्री। अब यहाँ पर हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड जो हमने स्टार्टिंग में कहा कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो बाहर से इंसर्ट करता है, जो हमारा यहाँ पर वैकेंट रह गया था, यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड जाके आ गया, यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड आया बाहर से। अगला स्टेप क्या होता है, रिडक्टिव एलिमिनेशन। रिडक्टिव एलिमिनेशन का मीन्स होता है oxidation state is decreases by two unit. जैसे यहाँ पर प्लस थ्री था तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो गई है हमारी, फिर से यहाँ पर ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेटिव स्टेट जो हो गई है वो हो गई है प्लस वन रोहिडियम की। तो ये क्या हो गया हमारा, ये यहाँ सॉरी यहाँ पर, ठीक है, रिडक्टिव एलिमिनेशन में यहाँ पे तो प्लस थ्री थी, जब ये, ये दोनों निकल जाएगा तो हमारी जो ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी आप इसके निकलने के बाद वो फिर से क्या हो जाएगी प्लस वन, यानी ये निकल गया C H three C H three C O I हमारा ये निकला और हमारा जो ये बचा ये क्या हो गया फिर से कैटलिस्ट मिल गया। अब हमारा जो C H three C O I है इसकी जो रिएक्शन कराएंगे, जो यहाँ से हमारा एच टू ओ रिमूव हुआ था स्टार्टिंग में, एच टू ओ यहाँ पर एच टू ओ से रिएक्शन कराएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा H C H three C C H three C O I, this is I, ठीक है, C H three C O I है, एच टू ओ से रिएक्शन कराएंगे तो एक हाइड्रोजन और आई जो हो गया वो हमारा क्या हो गया निकल जाएगा, ये चला गया जो हमने यहाँ स्टार्टिंग में लिया था रिएक्शन कराने में वो बाद में क्या हो गया रिमूव हो गया एच आई, और यहाँ से हमें ओ एच मिलेगा C H three C O O H, तो हमारा क्या बन गया acetic acid. This is the final product of this reaction. I hope आपको ये समझ में आया होगा। If you like this video please इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को शेयर करें ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूँ। Thank you so much for watching.